Be United, Be Thansa मेरा यही एक मेसेज था पार्टी से बढ़ा जाती है और अगर हम लोग एक आवाज में हम लोग अपने कम्यूनिटी के हित में अपने कम्यूनिटी के इंट्रेस्ट के बारे बात करें तो यह हम सब का लिया अच्छा होगा मैंने बिद्यूत का स्टेक्मेंट देखा I welcome it अगर कोई हमारे कम्यूनिटी के वेलफेर के बारे पहले बोलता है और पार्टी के बारे बाद में बोलता है तो इसमें कोई खराबी नहीं है जहां में कोई कम्यूनिटी के थांसा के बारे बात करें मैं उसको वेलकम करता हूँ मैंने जो कहा है वो मैं करूँगा अगर गर्मेंट अप इंडिया सीरियस है तो हमारे भविश्य के लिए अगर आप सबका साथ सबका दिकास चाहते हैं तो आप 30% population, 70% geographical area को इग्नौर करके सबका साथ सबका दिकास नहीं कर सकते एक साल से हम लोग वेट कर रहे हैं मैं 10-11 दिन दिली में बैठा रहा अगर आप सीरियस है तो बात कीजिए अगर सीरियस नहीं है तो हम अपना रास्ता खुद चुनेंगे लेकिन कम्यूनिटी को कुछ देना पड़ेगा नेता को कुछ मिले कम्यूनिटी को कुछ नहीं मिले ये होगा नहीं तो मैं ये कोशिश कर रहा हूँ आप प्रात्ना कीजिए प्रे कीजिए महराज के लिए नहीं कि हमें कुछ मिले हमने हमेशा तीप्रासा कम्यूनिटी को हमेशा साइड लाइन करके हमें डेवलपिन नहीं दिया गया टीटी एजीसी में उस दिन सबजोरूल का जब मैंने लाइन देखा कश्ट मुझे हुआ 27,000 लोगों ने 110 नोकरी के लिए कितना बेरोजगारी है अगर हम लोग गरीब रहेंगे तो हमारा बच्चा का सिक्षा कैसे मिलेगा आज हम लोग हानी बुसा होके भी भूमी ही इन है अगर नैशनल हाइवे बनता है रोड वाइडनिंग होता है कहीं में कोई प्रजेक्ट आता है तो हमें कॉम्पनसेशन नहीं मिलता क्योंकि हमारे नाम में जमीन रेजिस्टर नहीं है यह कौन से नौटीस में जगा है जहां में इंडिजिनिस पीपल को अपने ही जमीन में पर्मेशन चाहिए अपना घर बनाने के लिए पॉम्पनसेशन के लिए तो यह सब चीज बहुत इंपोर्टन्ट है सब लोग टेक्निकल पॉइंट में जाते हैं मुझे प्रैक्टिकल पॉइंट देखना है कि हम अपने बच्चे का भविशे कैसा ठीक करें पॉलिटिकली आप देखेंगे कि हम लोगों का पॉलिटिकल राइट्स क्या है कुछ नहीं और कोई अगर कृप्रा को आइडिन्टिफाई करता है तो महराजा सानव तस्वाइल टीप रासा होकर आइडिन्टिफाई करता है लेकिन हमें क्या मिला है आज अगर टोरिजम को प्रमोट करना है तो नीर महल, औजेन तालेस, माताबारी किसने बनाया वो हमारे पूरवजों ने बनाया हमारे लोगों ने बनाया लेकिन पैसा कौन कमा रहा है एडिसिक से बाहर स्टेट गर्मोन कमा रहा है उसका कुछ शेर्टों हमारे पास आरा चाहिए ONGC, Gale, Oil India exploration करता है हमको कितना पसेंट पिलता है 30% जबकि 100% exploration हमारे अरे में होता है आज अगर EDC का बजिट सिर्व 2% स्टेट बजिट का है जबकि 35% लोग EDC अरे के अंदर रहते हैं तो यह इंसाफी है या ना इंसाफी है यह सब चीज हमको सोचना पड़ेगा और हमें अपने कम्यूनिटी के बारे पहले बात करना पड़ेगा जिस दिन कम्यूनिटी politically, economically और land wise secure होगा तभी हम बराबर होकर बात कर सेटेंगे आज हम लोग नहीं डिमान कर रहे हैं किसी का सिंप्रती, आज हम डिमान कर रहे हमारा अधिकार constitutional rights अगर कोई serious है तो बात करे अगर सिर्व आपको politics ही करना है और आप serious नहीं है तो thank you very much लेकिन I am not interested जवाब उनकी court में है अगर वो देंगे तो हम जाएंगे अगर नहीं देंगे तो इतने साल अकिला लड़ा है अकिले ही लड़ेंगे लेकिन community को इस बार कुछ न कुछ तो देना है और वो भी writing में देना है सिर्व मूख बोलने से कुछ नहीं होगा आप writing में कुछ दीजे हम 100% विचार करेंगे writing में नहीं देंगे तो क्या guarantee है कि कल फिर से हमारे सांग ठोकाई ना हो यह मेरा message पूरे तीप्रासा को है ना कि सिर्फ तीप्रामथा को IPFT को है BJP जनजाती मोचा को है STCEL को है आप politics इस बार मत कीजिए मैं सब के लिए कुछ चाहता हूँ party के लिए नहीं जाती के लिए हंत में मेरा एक ही limited point है community को एकटा करो अगर हम लोग एक block होते हैं तो community का भला होगा अगर हम लोग अपने स्वार्थ के लिए अपने position के लिए अपने power के लिए अगर हम लोग अलग अलग आवाज में बात करेंगे तो नुकसान हमारे ही होगा मेरा यही एक statement था अगर आप इसको समझ सकते हैं तो हमारा भला होगा यही मैं आपको कहना चाहते है बला बला इनुहांबाइ God bless दिप्रासाद दौपाद